Hello friends, welcome to my channel Soni's Cooking Show. आज फिर नई रेसिपी के साथ आपके साथ आई हूँ। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। मैंने एक जार ले लिया है। जार में मैंने नारियल को दोनों तरफ से छील लिया है। देखिए इस प्रकार से दोनों प्रकार से छील लिया है। मैंने नारियल को दोनों तरफ से छील लिया है। पीछे वाला छिलका हटा दें, जितने प्रकार से आपसे हट सकता है वो हटा दें। मैंने मूंगफली को अच्छी तरह से भून लिया है। उसके बाद उसका छिलका मैंने हटा लिया है। उस कुछ मूंगफली के छिलके मेरे साथ रह गए हैं। उसके बाद मैंने चना दाल को भी भून लिया है, भून करके मैंने ऐड किया है। उसके बाद मैं धनिया पत्ता डालूँगी। आप जितना कम बेस अपने अनुसार से आप कम बेस धनिया पत्ता करो। उसके बाद मैंने अदरक के टुकड़े को कुछ डाला है, कुछ हरी मिर्च मैंने डाले हैं। मैंने ज़्यादा स्पाइसी नहीं बनाऊँ क्योंकि मेरी बच्ची को चटनी बहुत पसंद है। उसके बाद मैंने सफ़ेद नमक डाला है। उसके नमक डालने के बाद मैं इसमें दही डाल दूँगी। दही डालने के बाद उसमें हल्का पानी डाल दूँगी। हल्का पानी डालने के बाद मैं इसे अच्छी तरह से पीस लूँगी। अच्छे से देखिए ये हमारा चटनी कितने अच्छे से पिसा गया, उसका कलर भी कितना निखर करके आया है। चलिए इसे मैं एक कटोरी में इसे निकाल लेती हूँ और इसके देखिए हमारा चटनी बन करके तैयार हो गया है। बहुत अच्छी तरह से ये चटनी खाने में लगती है। मैंने इसे छौंका लगाने के लिए मैंने एक पैन में या एक कंछुल में मैंने तेल गरम किया है, कोई भी ऑयल ले सकते हैं। उसके बाद मैंने हींग डाला है। हींग डाले के मैं इसमें सरसों तेल डाल दूँगी। उसके बाद मैं उड़द दाल डाल दूँगी और लाल मिर्च डाल दूँगी। लाल मिर्च डालने के बाद उसे थोड़ा सा क्रैक होने दूँगी। उसके बाद मैं करी पत्ता डाल दूँगी, क्योंकि करी पत्ता डालने के बाद थोड़ा उछलने लगता है तेल। उसके बाद देखिए अच्छी तरह से ये हमारा पक गया है। अब इसके चटनी के ऊपर मैं डाल दूँगी और इसे चटनी को अच्छी तरह से इसे मिला दूँगी। ये चटनी खाने में बहुत अच्छी लगती है। रोटी, पराठा, नान, किसी भी इडली, डोसा, सांभर सबके साथ आप इसे खा सकते हैं। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आएगी तो इसे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए।